Hello children, myself Nimisha. Today we will learn smaller than, greater than and equal to. Smaller than means छोटा, greater than means बड़ा, equal to means दोनों बराबर। अभी ये साइन है less than, greater than and equal to. Less than मतलब इनसे छोटा, ग्रेटर देन मतलब इनसे बड़ा, इक्वल टू मतलब दोनों बराबर। अभी यहाँ पे कुछ नंबर दिए हैं, हमने ढूंढना है कि लेस देन कौन सा है, ग्रेटर देन कौन सा है, मतलब कौन कौन सा नंबर किससे बड़ा है और कौन सा नंबर किससे छोटा है और कौन सा दोनों नंबर बराबर है। So let's start. First number is 29 and 28. Which one is small number and which one is great number? तो हम ये कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है वो हमें कैसे ढूंढना है। यहाँ पे 29 है और यहाँ पे 28। तो यहाँ पे टेंस एंड वंस मैंने आपको सिखाया हुआ है, तो टेंस नंबर देखना है, टेंस दोनों बराबर है तो हमें वंस को देखना है, वंस में नाइन है और ये वंस में एट है। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, एट, नाइन बड़ा है कि एट बड़ा है, तो नाइन बड़ा है। तो हमें कौन सी साइन रखनी है, लेस देन, ग्रेटर देन के इक्वल टू, तो हमें रखना है ग्रेटर देन। तो इसको बोलेंगे twenty nine is greater than twenty eight. Okay, next number is thirty four and thirty seven. Which one is greater than, greater number? So यहाँ पे भी देखो टेंस इक्वल है, तो यहाँ पे वंस में यहाँ पे फोर है और यहाँ पे सेवन है, तो कौन सा नंबर बड़ा नंबर है। अभी ये जो हमने एरो यहाँ पे रखा वो दोनों साइड जो खुला है वो बड़े नंबर के साइड आएगा और ये जो एरो है वो छोटे नंबर के साइड में आएगा। तो हमें यहाँ पे थर्टी फोर और थर्टी सेवन, तो यहाँ पे ये पहला नंबर थर्टी फोर है, thirty four number is small number. तो हमें यहाँ पे कौन सा साइन रखना है, लेस देन, ग्रेटर देन के इक्वल टू, तो हमें रखना है यहाँ पे इक्वल, सॉरी लेस देन, यहाँ पे हम रखेंगे लेस देन। तो thirty four is less than to thirty seven, तो थर्टी फोर छोटा नंबर है थर्टी सेवन से, तो यहाँ पे हम रखेंगे less than. Next number is fifty eight and forty three. तो यहाँ पे भी हमें कौन सा नंबर छोटा है और कौन सा नंबर बड़ा है, तो यहाँ पे first number is fifty eight and second number is forty three. तो यहाँ पे फिफ्टी थ्री टेंस, देखो टेंस बड़ा है, फाइव बड़ा है ना फोर से, तो यहाँ पे फिफ्टी एट बड़ा नंबर है, तो हम यहाँ पे कौन सी साइन रखेंगे? ग्रेटर देन। तो उसको बोलेंगे fifty eight is greater than forty three. Next number is ninety three and ninety three. यहाँ पे भी नाइन्टी थ्री है, यहाँ पे भी नाइन्टी थ्री है, तो दोनों साइड सेम नंबर है, तो हम कौन सा नंबर साइन रखेंगे? Equal to. Equal to means दोनों नंबर बराबर है। यहाँ पे नेक्स्ट नंबर is hundred और नाइन्टी सेवन। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर हंड्रेड है और यहाँ पे सेकंड नंबर is ninety seven. तो बड़ा नंबर नाइन्टी, सॉरी, बड़ा नंबर हंड्रेड है, तो यहाँ पे हम रखेंगे ग्रेटर देन, तो इसको बोलेंगे hundred is greater than ninety seven. Next number is sixty four and eighty three. तो सिक्सटी फोर एटी थ्री से बड़ा है कि छोटा है? तो ये सिक्सटी फोर एटी थ्री से छोटा नंबर है, तो हम रखेंगे लेस देन और उसको बोलेंगे sixty four is less than to eighty three. Okay, understood this? Thank you.